अगर शाम की रोटी बच जाए सुबह तो उसको फेंके ना, आप इस तरह से बना के खा सकते हैं। तो हेलो दोस्तों, आपका RINKI KITCHEN में स्वागत है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं बची हुई रोटी का नाश्ता। तो हमने दो रोटी ले लिया है और इसको फोल्ड करके इस तरह से और हमें चाकू से इस तरह काट लेना है। कढ़ाई में लेंगे सरसों का तेल, एक चम्मच सौंफ डाल लेंगे, प्याज बारीक कटी हुई, दो हरी मिर्च और इसको चला लेंगे। इसी तरह से हम प्याज को चलाते रहेंगे। जब प्याज सुनहरा हो जाएगा तो इसमें हम एक बारीक कटा हुआ टमाटर डाल लेंगे और जब थोड़ा सा टमाटर गल जाएगा तो इसमें हम डाल लेंगे हरी मटर। इसको भी हम मिला लेंगे। इसी तरह से हम मटर को चलाते रहेंगे। जब थोड़ा बहुत मटर हो जाएगा तो हम इसमें बारीक कटा हुआ पत्ता गोभी डाल देंगे और इसको भी हम अच्छे से मिला लेंगे। अब हम मसाला इसमें डाल लेंगे। लाल मिर्च पाउडर आधा चम्मच, आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच चाट मसाला, आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर और इसको हम मिला लेंगे। इसे इसी तरह से हम भूनते रहेंगे और अच्छे से टमाटर गल जाएगा और सौंध हो जाएगा। तो इसमें हम एक गिलास पानी डाल लेंगे, इसे चला लेंगे और इसे जब तक हम इस तरह से उबालेंगे, जब अच्छे से ये पानी पक जाएगा, अच्छे से उबाल आ जाएगी, फिर इसमें हम ये रोटी डाल लेंगे। और इसे हम मिला लेंगे अच्छे से। रोटी डालने के बाद हम इसे एक मिनट ले और पकाएंगे। और इसे हम चला लेंगे। देख सकते हो दोस्तों, रोटी का बहुत टेस्टी नाश्ता बनकर रेडी हुआ है। गैस हम बंद कर देंगे और इसमें हरी धनिया पत्ती डाल लेंगे और इसे हम मिला लेंगे। फिर इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे। सर्व करने के लिए अब ये रेडी है। आपको कैसी लगी बची हुई रोटी का ये नाश्ता, कमेंट करके बताना।